हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग हमेशा की तरह स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा, आपका sst एडुकेटर, आपका Let's Score100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। आप कहेंगे सर धमाकेदार? जी हां, धमाकेदार इसलिए होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है आप लोगों की agriculture वाले चैप्टर में कि किस क्रॉप को कितना रेनफॉल चाहिए, कितना टेम्परेचर चाहिए और उस पर्टिकुलर क्रॉप को प्रोड्यूस करने वाले कौन-कौन से मेजर स्टेट्स हैं, इन सबको लर्न करने के लिए हम आज बहुत ही अच्छी सी ट्रिक शेयर करेंगे, जिसके बाद वो ट्रिक न केवल आपको आंसर्स लर्न करने में हेल्प करेगी बल्कि आपका जो थ्री मार्कर मैप का क्वेश्चन आता है geography में, उसको भी आप चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे। तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। चलिए, तो हम लोग सबसे पहले आज का हमारा टॉपिक है Non Food Crops। दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि जो Non Food Crops हेडिंग है that comes under major crops, right? और Major Crops को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। पहली कैटेगरी है हमारी फूड क्रॉप्स की, फूड क्रॉप्स की, दूसरी है हमारी Non Food Crops की, राइट? ये आज का टॉपिक है Non Food Crops, लेकिन थोड़ा हल्का सा रिकैप कर लेते हैं। फूड क्रॉप्स को हम लोगों ने, फूड क्रॉप्स को हम लोगों ने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया था। फूड क्रॉप्स को दो कैटेगरी कौन-कौन से हैं? एक तो था हमारा ग्रेन्स, ग्रेन्स, राइट, जैसे वीट हो गया, राइस हो गया, मिलेट हो गया, राइट। उसके बाद हमारा था दूसरा food crops, food crops other than grains, food crops other, food crops other than grains, right, जी लिख दे रहा हूं बस। तो फूड क्रॉप हो गया, नॉन फूड क्रॉप हो गया। फूड क्रॉप्स में दो कैटेगरी, ग्रेन्स हो गया and food crops other than grains. Food crop other than grains हम लोगों ने शुगर केन पढ़ा था, टी पढ़ा था, कॉफी पढ़ा था, राइट। अब हम नॉन फूड क्रॉप को देखते हैं। नॉन फूड क्रॉप में हम लोग दो क्रॉप्स के बारे में पढ़ेंगे। एक तो हो गया हमारा rubber, ध्यान से आप लोग सुन लीजिए, rubber, राइट, और दूसरा होता है फाइबर क्रॉप। rubber हो गया और फाइबर क्रॉप। फाइबर क्रॉप में हम लोग पढ़ेंगे jute पढ़ेंगे, cotton पढ़ेंगे, hemp पढ़ेंगे और natural silk पढ़ेंगे, राइट। तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। हाँ, एक चीज बताना भूल गया, आप लोग प्लीज पेन और पेपर लेके जरूर बैठिए क्योंकि ये ट्रिक्स बहुत ही हेल्पफुल हैं। एक आध दो बार आप लोग लिख कर याद करेंगे, डेफिनेटली हेल्प, बहुत बड़ी हेल्प आपको मिलेगी। चलिए अगली स्लाइड पे हम लोग चलते हैं और देखते हैं हम लोग क्या-क्या है। पहला टॉपिक है, क्योंकि हम लोग नॉन फूड क्रॉप्स पढ़ रहे हैं तो पहला टॉपिक है हमारा rubber, राइट। rubber हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल है। हम लोग rubber पे हैवीली डिपेंडेंट करते हैं। जैसे ही हम पैदा होता है वैसे ही हम rubber पे डिपेंड करना शुरू कर देते हैं जब हम लोग चुन्नू मुन्नू से होते हैं। तो ये देखिए, ये, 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 ये इस वाटर बॉटल से अपना तो नहीं याद रहता, लेकिन घर में अगर बच्चे होंगे तो आपने देखा होगा ये जो वाटर बॉटल की निप्पल बनती है, राइट, ये rubber से ही बनती है। और हमारे पैदा होने से जब तक हम जीते हैं rubber पे हम heavily day to day life में अगर आप नोटिस करिए, ये देखिए नोटों की बंडल बनाने के लिए बैंक में यूज होती है, गर्ल्स अपने हेयर में भी लगाती हैं इसे हेयर बैंड के तौर पे। एंड उसके बाद ये हमारा ग्लव्स हो गया, right, medical you know doctors use करते हैं। और ये तो देखो हम लोग आज भी यूज करते हैं, ये हमारा हो गया इरेजर। और ये कार के टायर्स तो आप लोग जानते ही हैं। और सबसे बड़ी बात, हम लोग बिना गुब्बारों के हैप्पी बर्थडे तो हमारा होता ही नहीं है, तो हैप्पी बर्थडे में भी हेल्प करता है rubber. एंड ये देखिए हमारी जो होजेज हैं हमारे लॉन को पानी देने के लिए, राइट। और ये देख लीजिए आप लोग लगे हाथ देख ही लीजिए, ये rubber का प्लांट है, खूब ध्यान से देख लीजिए। और ये देखिए व्हाइट मिल्की लिक्विड जो है इसे बोलते हैं लैटेक्स। इस लैटेक्स से ही ये सारे प्रोडक्ट जो हम लोगों ने अभी तक डिस्कस किया, ये सारे के सारे इसी व्हाइट लैटेक्स से ही बनते हैं। और राइट क्या करते हैं, rubber ट्री में डीप कट लगाते हैं और ये इकट्ठा हो जाता है इस पर्टिकुलर जो भी बर्तन है, राइट। चलिए आइए देखते हैं क्या कुछ है इसमें। सबसे पहले हमारा पहला पॉइंट है, पहले देख लेते हैं क्या कुछ है, उसके बाद फिर हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे इस पर क्या क्वेश्चन बनेगा। पहला देखिए, rubber is an equatorial crop but under special conditions it is grown in tropical and sub tropical areas also. पहला पॉइंट क्या था भाई? पहला पॉइंट ये हो गया कि ये इक्वेटे-, इक्वेटोरियल क्रॉप है, बट ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में भी हो जाती है। तो आइए देख लेते हैं इक्वेटोरियल क्रॉप। आप लोगों ने इक्वेटर, इक्वेटर के बारे में हम सारे लोगों ने पढ़ रखा है, बट हल्का सा देख लेते हैं, रिकैप कर लेते हैं, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। पिछली क्लास की बातें आप लोगों को याद आ जाएंगी। ये रहा हमारा अर्थ, राइट। एक अर्थ का अच्छा सा डायग्राम बनाते हैं, कोशिश करता हूं कि अच्छा सा बने। ये हो गया हमारा अर्थ, राइट। ये अर्थ कम अंडा ज्यादा दिख रहा है, बट ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा इक्वेटर, ये देखिए इक्वेटर जीरो डिग्री पे हमारा इक्वेटर होता है, राइट। और उसके ऊपर होता है tropic of cancer, 23 and half degree tropic of, ये हमारा हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और साउथ में हो गया 23 एंड हाफ डिग्री पे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। अब देखिए ये जो इक्वेटर होता है, इक्वेटर से 10 डिग्री, इक्वेटर से 10 डिग्री नॉर्थ ले लीजिए और इक्वेटर से 10 डिग्री साउथ ले लीजिए। ये कौन सा एरिया हो गया? इक्वेटर। ये इक्वेटर का रीजन है। 10 डिग्री साउथ जीरो, देखिए इक्वेटर जीरो डिग्री पे होता है, इससे 10 डिग्री नॉर्थ ले लीजिए, 10 डिग्री साउथ ले लीजिए, इक्वेटर का रीजन। ये देखिए ये इक्वेटर का रीजन हो गया, राइट। ये वो एरिया है जहां पे बहुत ज्यादा धूप यानी बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है और खूब ज्यादा बारिश होती है। इसका मतलब क्या हुआ, जहां पे बहुत ज्यादा रेनफॉल हो और बहुत ज्यादा गर्मी पड़े, इसका मतलब क्या हुआ, hot and humid climate, easily, right. चलिए उस स्लाइड पे चलते हैं हम और देखते हैं। तो हमारा ये आई होप आप लोगों को आ, समझ में आ गया इक्वेटर, इक्वेटोरियल क्रॉप का कॉन्सेप्ट। तो इक्वेटोरियल क्रॉप हो गई एंड इक्वेटोरियल क्रॉप हो गई वेट।
हम्म, हमारा rubber है ये। तो ये इक्वेटोरियल क्रॉप का कॉन्सेप्ट आप लोगों को आ, समझ में आ गया। And tropical and sub tropical आप लोग समझते हैं, हल्का सा बता देता हूं। ट्रॉपिकल का मतलब होता है ट्रॉपिकल एरिया में इक्वेटोरियल एरिया के कंपैरिजन में आ, हल्का सा टेम्परेचर कम होता है, बट हमेशा वार्म रहता है। बट जो सब ट्रॉपिकल होता है वहां पे हल्की फुल्की ठंड भी पड़ सकती है, राइट। ये मेन फर्क है इन तीनों में। चलिए दूसरा पॉइंट, तो बेसिकली एक चीज आप लोगों को बताना चाह रहा था, कभी कभी क्वेश्चन में पूछ लेता है कि कोई जो पर्टिकुलर क्रॉप है वो किस टाइप की, what type of crop is maize, right, या what type of crop is sugar cane. तो शुगर केन में हम लोगों ने पढ़ा था ना, शुगर केन में क्या है, शुगर में के शुगर केन में दिया था ना कि ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल है। उसी तरह rubber में क्या है, एक चीज एक टर्म और बढ़ गया, इक्वेटोरियल भी है, सब ट्रॉपिकल भी है और ट्रॉपिकल भी है। यानी ये थ्री ज्योग्राफिकल कंडीशंस में, यानी सर्दी में भी हो सकता है और बहुत गर्मी यानी इक्वेटर इक्वेटोरियल क्रॉप है वहां भी हो सकता है, राइट। चलिए तो टाइप ऑफ क्रॉप आया तो राबी सीजन, खरीफ सीजन, वो भी बताना आप लोग याद रखिए। और ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और इक्वेटोरियल तो केवल rubber में ही दिया है, तो उसको भी याद रखिएगा। टाइप टाइप ऑफ क्रॉप में जरूर मेंशन करेंगे आप। चलिए दूसरा पॉइंट हम लोग देखते हैं, it requires moist and humid climate. तो rubber का, rubber को कैसा क्लाइमेट चाहिए, मॉइस्ट और ह्यूमिड। इसको लर्न करने का बहुत ही आसान तरीका है, H M, H M is home ministry, right. तो humid and moist climate rubber के लिए याद रखिए, एच एम क्लाइमेट चाहिए। H M is home ministry नहीं, humid and moist climate simply. और rubber is the only plantation crop जिसको 200 सेंटीमीटर की रेनफॉल चाहिए होती है, राइट। और टेम्परेचर अपना वही अपना 25 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर एक बार देख लेते हैं। तीन चीजें इसमें, सेकंड पॉइंट में तीन चीजें नोट कर लो आप। एचएम क्लाइमेट चाहिए, उसके बाद मोर देन 200 सेंटीमीटर की बारिश चाहिए और टेम्परेचर अबव 25 डिग्री, टेम्परेचर अबव 25 डिग्री सेल्सियस का चाहिए। हम लोगों ने तीन चीजें क्या समझी, एचएम क्लाइमेट, 200 सेंटीमीटर से ज्यादा रेनफॉल और टेम्परेचर 25 डिग्री से अबव होना चाहिए, राइट। <clears throat> अब तीसरा हम लोग देखते हैं, rubber is an important industry raw material, right. जो भी rubber प्लांटेशन में rubber होता है लेटेक्स के फॉर्म में, वो सारा का सारा रिस्पेक्टिव इंडस्ट्रीज में चला जाता है। और rubber के कौन कौन से प्रोडक्ट होते हैं, you all know, we have already discussed. Now will move to the next point. Next point है हमारा मेजर rubber प्रोड्यूसिंग स्टेट्स। तो हमारा केरला, केरला नंबर वन पे है। केरला में आप लोग जानते हैं बहुत बहुत ज्यादा गर्मी होती है और बहुत बारिश भी होती है, राइट। तमिलनाडु हो गया, कर्नाटका हो गया, उसके बाद अंडमान और निकोबार है, and Garo hills of Garo hills of Meghalaya हो गया। <laughs> जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में प्रॉमिस किया था कि ऐसी ट्रिक शेयर करूंगा जिससे आपको ये मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट, क्लाइमेट, ये सब एक मिनट में याद होगा, चुटकियों में याद हो गया, उसको मैं फुलफिल करने जा रहा हूं। आइए देखते हैं, इसको लर्न करने के लिए एक बहुत ही आसान सी ट्रिक है, तो उस ट्रिक को हम लोग देखते हैं।
हम्म, यहां पे देखें, यहां पे नहीं, पिछले साल। चलिए आप लोग ध्यान से देखिए, ये ट्रिक बहुत ही यूजफुल है, इसको हम लोग लर्न करेंगे इस तरीके से। हम्म, देखिए ध्यान दीजिए आप लोग, जो भी नेम ऑफ स्टेट्स होते हैं हम कैपिटल में लिखते हैं। देखिए Megha, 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 hmm, Megha takes, T A K E, Megha takes. हम, मैंने आप लोगों से ये ट्रिक भी शेयर करी थी कि जो हेल्पिंग अल्फाबेट्स हों के उसको स्मॉल में लिखेंगे, राइट। मेघा टेक्स, इसलिए स्मॉल में आ रहा है। Megha takes her car, Megha takes her car, यहां पे कार की स्पेलिंग थोड़ी अलग लिखेंगे ताकि हमारे स्टेट का नाम रिकॉल हो। नॉर्मली कार की स्पेलिंग आप लोग जानते हैं ये होती है, राइट, बट इतना तो आप लोग समझ जाएंगे। Megha takes her car to, to Andaman and Nicobar island, बस ऐसे शॉर्ट में लिख दिया। अब देखिए इसको ट्रिक को समझते हैं। तो ट्रिक क्या हुई, name the major rubber producing states in India. बहुत ही simple, Megha takes her car to Andaman and Nicobar island. Learn हो गया कैसे, आइए देखते हैं, डिकोड करते हैं इसको। Megha, Megha is for Meghalaya, T A for Tamil Nadu, K E is for Kerala. अब चूंकि ये जो स्मॉल लेटर में है आप समझ जाइए कि हेल्पिंग थे, अब इनकी जरूरत नहीं रह गई। कार मीन्स हो गया कर्नाटका, और अंडमान एंड निकोबार आप लोग जानते ही हैं, राइट। अब, अब एक और प्रॉब्लम आती है कि यार जो मेघालय में जो हिल है उसका नाम नहीं याद होता, एक मिनट में याद होगा, आइए देखते हैं। अब देखो मेघा में क्या मिला हमें, जी मिल गया, गारो है ना। अब देखिए जी के नीचे लिखो around, A R O U N D, around, right. हमें गारो चाहिए, ये इन सबको काट दो, केवल ए आर ओ को रख लो। क्या देखो आपका क्या निकल आया, आपका गारो निकल आया, गारो निकल आया या गैरो बोलो। अब हिल्स देखो एच यहां पे ऑलरेडी है मेघा के नाम में ही, तो एच I L L S तो हो गया। मेघालय का जो गैरो हिल्स है उसमें भी rubber, आ, वहां ही मतलब मेघालय में वहां भी rubber की, आ, कल्टीवेशन करी जाती है। I hope ये ट्रिक आप लोगों को यूजफुल लगा, और अगर आप लोगों को, आ, मजा आ रहा है और ये चीजें समझ में आ रही हैं, प्लीज सब्सक्राइब Let's Score100। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगली स्लाइड पे हम लोगों ने ये देख ही लिया था, rubber का हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, राइट, rubber के सारे पॉइंट। अब देखते हैं इस पे क्वेश्चन क्या बन सकता है। क्वेश्चन आ सकता है कि मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट आपको पता चल ही गया, क्लाइमेट हमें क्लाइमेट पता चल गया और टाइप ऑफ क्रॉप भी पता चल गया, तो ये आ सकता है किस टाइप की क्रॉप है, कितना रेनफॉल चाहिए, आपको पता है 200 सबसे ज्यादा रेनफॉल इसी को चाहिए, एनसीईआरटी बुक में जो क्रॉप दी गई हुई है हमारी टेंथ क्लास के लिए, राइट। और टेम्परेचर अब 25 डिग्री सेल्सियस का चाहिए, और HM climate, HM means humid and moist. I hope आपको समझ में आ रहा है। रॉ मटेरियल हमने सारा देख लिया कि भाई rubber, जो भी rubber की प्लांटेशन होती है हमारे घरों में नहीं आती, सारा इंडस्ट्रियल यूज के लिए बाहर जाता है, हमारे घरों में प्रोडक्ट आते हैं, राइट। चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं। <laughs> तो जैसा कि हम लोगों ने देखा था कि Non Food Crops में हम लोग rubber पढ़ेंगे, rubber के बाद हम लोग फाइबर क्रॉप पढ़ेंगे। तो देखिए फाइबर क्रॉप हमारी आ गई, और फाइबर क्रॉप मेनली फोर हैं। मेजरली हम लोग चार फाइबर क्रॉप के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें से तीन, तीन का कल्टीवेशन हम खेतों में करते हैं, यानी फार्मर्स हमारे करते हैं, हम लोग भी करते हैं, राइट। हम लोग डायरेक्टली नहीं करते, हमारे रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं, राइट, या फ्रेंड्स के फ्रेंड्स हैं जिनके आ, जो लोग agriculture आ, करते हैं, राइट। तो तीन तो हम आ, अपने खेतों में कल्टीवेट करते हैं। ये तीन कौन कौन सी है, जैसे हमारा हो गया cotton हो गया, jute हो गया, hemp हो गया, राइट। Hemp ये रहा, एक्चुअली हमारे सिलेबस में डिटेल में नहीं है, बट आप मैंने सोचा कि थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए hemp कैसी होती है, hemp की कल्टीवेशन है, आप अच्छे से पहचान लीजिए। क्वेश्चन आना पॉसिबिलिटी नहीं है, बट देख लीजिए, hemp भी है, राइट। और चौथा कौन सा है, चौथा है हमारा सिल्क। सिल्क की साड़ी बहुत फेमस है, सिल्क साड़ी, राइट। आइए देखते हैं, डिटेल में देखते हैं। तो कौन कौन से हम लोग जानते हैं, cotton है, jute. हम लोग cotton और jute के बारे में तो डिटेल में पढ़ेंगे, है ना। और जो हमारा ये सिल्क है, सिल्क के बारे में हल्का सा है, उसको देख लेते हैं। Hemp आप लोगों ने देख लिया, ये hemp का प्लांट है, ये उसकी कल्टीवेशन ऐसे होती है। <clears throat> And natural silk are the four major fibre crops. तो क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि name any three fibre crop, तो आप लोग याद रखिएगा कौन सा हो गया, cotton हो गया, jute हो गया, hemp हो गया और अपना natural silk हो गया। आइए देखते हैं अगला point. The first three are derived from the crops, हम लोग हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। Silk is obtained from cocoons of the silk worms fed on green leaves, specially mulberry. अब देखिए समझते हैं, बहुत ध्यान से आप लोग देखिए। ये देखिए मलबरी का <coughs> प्लांट, ये प्लांट है। मलबरी को हिंदी में शहतूत बोलते हैं और ये शहतूत का फल है, कभी ना कभी आप लोगों ने जरूर देखा होगा, आपके आज आपके आसपास के पार्क में हो सकता है, जरूर देखा होगा। अब ये जो ये जो सिल्क वर्म है, ये देखिए भाई साहब दिन रात पत्तियां खा खा कर खा रहे हैं और हमारी हेल्प कर रहे हैं, या हमारे लिए चौबीसों घंटे काम पे लगे रहते हैं, चौबीसों घंटे मतलब most of the time, right. ये जो सिल्क वर्म है ये मलबरी लीव्स को खा रहा है और सिल्क प्रोड्यूस कर रहा है। एक्चुअली ये ये मलबरी लीव्स को खा करके ये क्या कोकून्स बना रहा है। देखिए ये फाइबर, फाइब्रस आपको दिख रही है, कोकून्स बना रहा है। और जब ये कोकून्स काफ़ी मोटे हो जाते हैं, मतलब हो जाते हैं ठीक ठाक, तो क्या करते हैं लोग इसे, इनको बॉइल्ड वाटर में डाल करके ये आ, भाई साहब तो मर जाते हैं। हम लोग देखिए कितने सेल्फिश हैं। ये आ, जो सिल्क वॉर्म है आ, ये मर जाता है और हम लोग सिल्क बहुत सावधानी से निकाल लेते हैं। आप समझ लीजिए कि तकरीबन टेन के जी ऑफ कोकून से केवल वन के जी ऑफ सिल्क निकलता है। टेन के जी कोकून से वन के जी ऑफ सिल्क। ये रहा कोकून्स, राइट। <clears throat> कोकून्स की स्पेलिंग आप लोग समझ लीजिए। आई होप आप लोगों को समझ में आया। और हाँ, ये वाला पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है कि what is sericulture. Sericulture is rearing of silk worms for the production of silk is known as sericulture. और उसी तरह से और भी जैसे पीसी कल्चर है, आ, फिश को हम रेयर करते हैं वहां पे, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया। तो हमारा अगला स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड है, टॉक्स अबाउट cotton. हम लोगों ने जैसे डिस्कस किया था, हम लोग cotton के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। आइए देखते हैं cotton में क्या क्या है। पहला देखिए, पहला है India is believed to be the original home of the cotton plant. <coughs> ये माना जाता है कि एक जो cotton का जो cotton सबसे पहले कल्टीवेशन इंडिया में हुआ था, राइट। चलिए दूसरा पॉइंट क्या है, cotton is one of the main raw material for cotton textile industry. पूरी की पूरी cotton textile industry cotton cultivation पे ही डिपेंडेंट है। ये देखिए, ये cotton का प्लांट ऐसा होता है और ये फ्लावर होता है, वाइट भी होता है, और इस कौन सा कलर है ये, क्या बोलेंगे इसे, पिंक बोलेंगे, <clears throat> पिंक कलर में भी होता है, वाइट में भी होता है। और देखिए cotton, ये देखिए ये मैनुअल लेबर लगती है इसमें, ये cotton बॉल्स को इकट्ठा करने के लिए, है ना। आइए देखते हैं अगला क्या है। In 2017 India was the second largest producer of cotton after China. और आप लोगों ने हिस्ट्री की बुक में पढ़ रखा है कि हमारे यहाँ से cotton उठा ले जाते थे ब्रिटिशर्स, और वहाँ पे सस्ते दामों पे यहाँ पे cotton ले जाते थे यहाँ से, और वहाँ से आ, शर्ट बना के या महंगे प्रोडक्ट्स बना करके इंडिया में ही बेचते थे, राइट। आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा इसे, है ना। चलिए अब देखें cotton को किस तरह का क्लाइमेट चाहिए होता है। Cotton ग्रोज वेल इन, ध्यान दीजिए, drier parts of the black cotton soil of the Deccan plateau. इसी ध्यान से देखिए, cotton grows well in drier parts of the, आप जानते हैं ब्लैक सॉइल को ब्लैक cotton सॉइल भी बोला जाता है, इसीलिए, है ना। ब्लैक cotton सॉइल अब कहां पे, ये डेक्कन प्लेटू। इसमें तीन कीवर्ड उठा लो, drier parts of the black cotton soil of Deccan plateau. दो कीवर्ड, तीन कीवर्ड नहीं है, दो ही कीवर्ड है। पहला है डेक्कन प्लेटू, याद रखिए, और drier parts of the black cotton soil of Deccan plateau, right. चलिए अब इस टेम्परेचर की बात करते हैं।
इट रिक्वायर्स मतलब किस तरह का क्लाइमेट चाहिए, it requires high temperature, light rainfall और इरिगेशन। बहुत ज्यादा पानी नहीं से नहीं चाहिए होता, लाइट रेनफॉल, इरिगेशन। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है टू ट्वेंटी, दो सौ दस दिन फ्रॉस्ट फ्री, यानी फ्रॉस्ट, सर्दियों में जो फ्रॉस्ट होता है वो फ्रॉस्ट से वो ये क्रॉप डैमेज, डैमेज हो जाएगी ये। तो ये इसमें याद करने वाली, and bright sunshine for its growth. तो इसमें समझते हैं क्या क्या हमें, हमने सॉइल देख ली, राइट। अब इसमें देखिए तीन चार बातें नोट करने वाली हैं। पहला, high temperature, light rainfall, two, two hundred and ten frost free days and bright sunshine. इसको लर्न कैसे करेंगे? इन दोनों को साथ में कर सकते हैं। Temperature high, rainfall low. High temperature, temperature अब जानते हो हर क्रॉप को टेम्परेचर और रेनफॉल चाहिए, तो cotton के केस में कैसे याद कर सकते हैं? High temperature, low rainfall, light rainfall and two hundred and ten frost free, ये याद करना जरूरी है, frost free days and bright sunshine. High temperature तभी होगा जब ब्राइट सनशाइन होगी, इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। हाई टेम्परेचर, ब्राइट सनशाइन और उसका है ना, उसके बाद लाइट रेनफॉल उसका अपोजिट, और two hundred ten frost free days, right. देखिए, और आप लोग जानते हैं खरीफ क्रॉप। और दोस्तों अगर आपको kharif crop and rabi crop, मतलब राबी सीजन में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो होती हैं, खरीफ सीजन में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो होती हैं, अगर आपको लर्निंग की ट्रिक जाननी है तो आप क्रॉपिंग पैटर्न वाली मेरी वीडियो जरूर देखिए, आपको एक मिनट में सारी क्रॉप्स लर्न हो जाएंगी, ये मेरा वादा है आपसे। चलिए करें, ये खरीफ क्रॉप है भैया, और छह से आठ महीने लगते हैं। छह से आठ महीने मतलब थ्री, थ्री सिक्स वन एटी या थ्री एट जा टू ट्वेंटी, टू हंड्रेड फोर्टी, तो सिक्स टू एट मतलब एक सिक्स टू एट मंथ्स या two hundred and ten frost free, ये दोनों याद रख लेना। अगर मान लो थ्री मार्कर में आ गया तो हेल्प हो जाएगी ना, आपके पास दो पॉइंट्स हो जाएंगे लिखने के लिए। <clears throat> अब आइए देखिए, ये जो मेजर cotton प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन कौन से हैं उसको भी लर्न करने की एक बहुत ही आसान सी ट्रिक है। Major cotton producing states, right, major cotton producing states कौन कौन से हैं, इसको लर्न करने की ट्रिक ये है, यहां पे हम लोग लिखते हैं, ये देखिए नीचे लिखा भी है, मैं पढ़ देता हूं और फिर समझा देता हूं। ये ट्रिक ऐसे थोड़ा सा समझ में नहीं आएगी क्योंकि कुछ चीजें छुपी हुई होती हैं। मैड, महाउट, पुंज, हैरी एंड तमन्ना अभी अभी यहां से कार से गुजरे। अब आइए इसको डिकोड करते हैं। <clears throat> मैड, मैड किसके लिए आया? मैड आया हमारा मध्य प्रदेश के लिए। Where is Madhya Pradesh? Mad आया मध्य प्रदेश के लिए। महाउट, महाउट आप लोग जाते हैं जो एलिफेंट ड्राइवर, जिसे हिंदी में महावत बोलते हैं। महाउट की असली स्पेलिंग होती है, <clears throat> देखिए महाउट की स्पेलिंग होती है, चले हम लोग डिकोड करते हैं इसके, महाउट। देखिए ये तो आ, <clears throat> मैंने देखो महाउट की जो असली स्पेलिंग होती है वो ये होती है M A H O U T, right. Mahout means mahout, elephant driver, जो एलिफेंट को चलाता है, आप लोगों ने देखा होगा। बट यहाँ पे हम major cotton, major cotton producing states में हम इसको ऐसे करेंगे, जहां पे Maha is for Maharashtra, U UT is for Uttar Pradesh. Uttar Pradesh का हमने यूटी ले लिया, ये देखिए उत्तर प्रदेश का हमने यूटी ले लिया, तो महाउट हो गया, <clears throat> ठीक है। इससे पहले है मैड, मैड, मैड मतलब क्या हो गया, मध्य प्रदेश। अभी जो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं उसको भी हम लोग देख लेंगे, अभी पहले इसको लर्न करते हैं। मैड महावत, मैड महावत, पुंज, पुंज means Punjab, Harry, Harry means Haryana, mad Mahout Punj Harry, <clears throat> mad Mahout Punj Harry, and, and capital में लिखा है, जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया है कि जितने भी स्टेट्स हैं कैपिटल में लिखे जाएंगे। एंड तमन्ना, तमन्ना यहां पे लिख देता हूं तमन्ना। एक्चुअली तमिलनाडु का, तमिलनाडु का टी ए एम लिया, नाडु का एन ए लिया। वैसे तो देखिएगा तमन्ना, लेकिन तमन्ना बोलेंगे थोड़ा और लगेगा, उसे तमन्ना बना लेते हैं। Tamanna is for Tamil Nadu, right. आप चाहो तो एक एक्स्ट्रा लगा दो, बाद में हटा देना, तमन्ना, ठीक है। मैड महावत पुंज हैरी एंड तमन्ना अभी अभी यहां से कार, यहां से आपको पीडीएफ में नोट्स मिल जाएगी, कार से, कार से गुजर, गुजर गए या गुजरे, गुजर, गुजरे कर लो, गुजरे नहीं, गुजर गए मतलब लगेगा मर गए, राइट, वो नहीं करना है। तो देखिए जितने भी मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं उनको लर्न करने की ट्रिक क्या है, मैड महाउत पुंज हैरी अभी अभी यहां कार से गुजरे, सारा याद हो गया इसमें, राइट। एक छूट रहा है तेलंगाना, तेलंगाना को भी हम लोग देखिए, जैसे मैड मीन्स क्या हो गया, मध्य प्रदेश, महाउट में महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश आ गया, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, एंड हो गया आंध्र प्रदेश के लिए। तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश से ही निकल के हमारा क्या बना है, तेलंगाना, तेलंगाना, राइट। याद रखिए एक चीज आप लोगों को यहां पे शेयर कर दूं, चाहे ग्रेप्स का प्रोडक्शन हो चाहे मैंगोज का प्रोडक्शन हो, दोनों में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना आते हैं, और यहां पे भी cotton में भी। तो इसे याद रखिए, चाहे मैंगो हो चाहे ग्रेप्स हो चाहे cotton हो, इसमें आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों आते हैं। ये इजी ट्रिक है, राइट। तो तमन्ना यानी तमिलनाडु हो गया, कार्स यानी कर्नाटका हो गया, गुजर यानी गुजरात हो गया, राइट। तो ये हमारे मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हो गए cotton के। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। कमेंट जरूर करिए कि ट्रिक कैसी लग रही है आपको। चलिए अगली स्लाइड पे चल रहे हैं। cotton के बाद हमारा, जैसे हम लोगों ने देखा था, cotton है jute. चलिए jute पढ़ते हैं। सो jute भी एक फाइबर क्रॉप है, आइए देखते हैं। Jute is known as the golden fibre, मिल गया कीवर्ड, क्वेश्चन आ सकता है which crop is known as golden fibre. और अगर जहां तक क्वेश्चन, जहां तक क्वेश्चन को डिस्कस करने की बात है, जैसे हम लोगों ने अभी ये cotton को पढ़ा, तो इसमें क्या क्वेश्चन बन सकता है? इसमें क्वेश्चन यही बन सकता है <coughs> कि आ, किस तरह के, किस तरीके का वेट, इस पे क्वेश्चन क्या बन सकता है? इस पे क्वेश्चन यही बन सकता है कि आ, ये अपना किस तरह की, किस तरह की सॉइल चाहिए और किस तरह का क्लाइमेट की रिक्वायरमेंट होती है और इसको मेच्योर होने में कितना टाइम लगता है, मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स। यानी पॉइंट्स आप याद कर लो, क्वेश्चन कैसा भी आए आप डेफिनेटली कर लोगे, है ना। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं jute को ही। jute भी फाइबर क्रॉप्स है, jute से बनी हुई रस्सी, ढेर सारी चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं। एक बार देख लेते हैं। देखिए ये jute का प्लांट है, इसकी लीव्स ऐसी दिखती हैं। ये देखिए jute का, यहाँ पे jute का कल्टीवेशन हुआ है, इसको मैं यहाँ पे करता हूँ। हाँ ये देखिए <coughs> ये jute का फील्ड है, खेत है बेसिकली। और jute ये तरह, इस तरह का बैग आपने जरूर देखा होगा, आई कैन बेट। और jute का मैट भी बनता है, ये तो डेफिनेटली ही देखा होगा। ये देखो गनी बैग्स हैं जिसमें राइस, वीट या you know कोई भी ग्रेन हम रखते हैं। और इस रस्सी से तो आप हम सारे परिचित हैं। तो jute is very useful in our day to day life, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखते हैं jute किस तरह की सॉइल पे ग्रो होता है। jute गोल्डन फाइबर हम लोगों ने देख लिया। Jute grows well on well drained fertile soil, <coughs> यानी पानी जमा नहीं होना चाहिए, वेल ड्रेन्ड, पानी निकल जाना चाहिए, right. Well drained fertile soil होनी चाहिए। In the flood plains where soils are renewed every year. अब देखिए आपको पता है आसाम में हर साल बाढ़ आती है, आसाम में भी ये ग्रो होता है jute, राइट। तो अगली जब रिवर्स आती हैं तो अपने साथ बहुत ही फर्टाइल सॉइल को लेकर के आती हैं, और हर साल ये जैसे फ्लड आता है तो रिन्यूड हो जाता है। और जो jute की क्रॉप होती है काफ़ी उसकी ऊंचाई ज़्यादा होती है तो वो बहुत ही कम चांसेस होते हैं फ्लड आने के बाद भी कि डैमेज उनका हो, क्योंकि क्रॉप की लंबाई काफ़ी बड़ी होती है, आप लोग देख सकते हैं, है ना। चलिए अब ये हो गया किस तरह का सॉइल चाहिए, तो इस पर ये याद रखिए वेल ड्रेन्ड फर्टाइल सॉइल, ये कीवर्ड क्या है, वेल ड्रेन्ड फर्टाइल सॉइल। और ये कहाँ पे पाई जाते हैं, in the flood plains where soils are renewed every day, right. चलिए आगे बढ़ते हैं। हाई टेम्परेचर चाहिए during the time of growth, <coughs> और ये कहाँ कहाँ ग्रो होता है, इसकी भी ट्रिक है, शेयर करेंगे अभी हम लोग। West Bengal, Bihar, Assam, Odisha and Meghalaya, right. और ट्रिक से पहले हम लोग पहले ये देख लेते हैं इससे क्या क्या बनता है। ऑलरेडी आप लोग देख चुके हैं, it is use in making gunny bags, mat भी बनता है इनका, राइट। रोप्स आप लोगों ने देख लिया, यार्न भी बनता है, <coughs> कारपेट भी बनता है एंड अदर आर्टिफैक्ट्स भी बनते हैं, है ना। बट इसके साथ प्रॉब्लम क्या है, due to its high cost, इसको कल्टीवेशन की कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है। और दूसरी बात क्या है कि ये ना बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होता, ये उतना ड्यूरेबल नहीं होता जितना ज़्यादा कि नायलॉन ड्यूरेबल होता है, और इसको, इसकी कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा आती है कल्टीवेशन की। तो due to its high cost it is losing market to synthetic fibre and packaging material. इसको बनाने में बहुत खर्चा आएगा, और पैकेजिंग मटेरियल जैसे पॉली बैग वगैरह आप लोग जानते ही हैं, पर्टिकुलरली द नायलॉन। तो नायलॉन इसकी मार्केट को खा रहा है, <laughs> राइट। चलिए अब हम लोग इसे मेजर जो हमारे जूट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं इसको लर्न कर लेते हैं, और इसको लर्न करने की एक बहुत ही आसान सी ट्रिक है, वो ट्रिक हम यहाँ शेयर कर सकते हैं। चलिए यहीं शेयर करते हैं, आइए देखते हैं। अब देखिए इसमें कौन-कौन से स्टेट हैं, जैसे देखो आसाम है मेजर, देखिए वेस्ट बंगाल और बिहार तो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट हो गए, राइट। आसाम है, उड़ीसा है, मेघालय है एंड हाँ बस यही च-, हाँ यही चार हैं, यही चार हैं। देखिए तो इसको हम लोग जैसे मैंने यहाँ लिखा भी है, Sam Disha Megha went to Bengal Bihar to buy jute. आइए इसे समझते हैं। सैम, अगर हम सैम लिखते हैं, <coughs> सैम <coughs> आपका क्लासमेट हो सकता है, मेघा, मेघा आपकी क्लासमेट हो सकती हैं, Sam Megha Disha, Sam Megha Disha went to, अब देखिए स्मॉल में आ गया तुरंत, क्यों? क्योंकि ये हेल्पिंग अल्फाबेट्स हैं। Sam Megha Disha went to Bengal, Bengal and यहां पे नहीं लिखूंगा क्योंकि एंड आंध्र प्रदेश के लिए आता है, जहां पे एंड नहीं लिखूंगा ये देखो हाइफन लगा दूंगा, Bengal Bihar, Bengal Bihar to buy jute. तो इस ट्रिक की हेल्प से आप लोग याद कर सकते हैं। क्या हो गया, Sam Megha Disha went to Bengal and Bihar to buy jute. अब देखिए सैम से याद आ जाएगा आप लोगों को, सैम से पहले एज लगा दीजिए, आसाम हो गया, मेघा से मेघालय हो गया, दिशा से पहले ओ लगा दीजिए, ओडिशा हो गया, वेंट टू बंगाल यानी जानते हैं वेस्ट बंगाल हो गया, और बिहार, वेस्ट बंगाल एक ही हमारी कंट्री में है ना। इस ट्रिक से आप लोग, अ, लर्न कर सकते हैं। एंड, uh, ये, अ, लीव्स आप लोगों ने देखी ली, अ, जूट की, एंड आई होप ये ट्रिक्स आप लोगों के लिए यूजफुल है। पेन पेपर पे एक आध दो बार, अ, जैसे कि एक, अ, रजिस्टर लीजिए, लेफ्ट हैंड साइड में आप उस, अ, क्रॉप का नाम लिखिए, जैसे आपने लिख दिया cotton, और राइट हैंड साइड पे ट्रिक, और उस ट्रिक को फिर डिकोड भी कर लीजिएगा, क्योंकि जितने स्टेट्स हैं उसको मैं कैपिटल में लिखता हूँ, और जो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं उस पर वन और टू जरूर लिखिए। जैसे बंगाल और बिहार यहाँ पे मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट है ना, तो बंगाल के सामने, वेस्ट बंगाल के सामने वन लिखिए और जो सेकंड प्रोड्यूसिंग मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट उसके सामने टू, तो वो भी आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी, है ना। जो मेजर केवल दो का, जो दो, जो पहले के दो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं वहां पे वन टू लिख लीजिए, जैसे सारी ट्रिक्स में काम में आएगा, है ना। <laughs> चलिए now will move to the next slide and let us see what it talks about. हाँ, ये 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 जो टेबल है, ये टेबल आप लोगों के लिए हाईली हेल्पफुल है। जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही प्रॉमिस किया था कि चुटकियों में लर्न हो जाएगा। आइए देखो वही करने वाले हैं हम लोग। जैसे आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ना कि किस क्रॉप के लिए कितनी रेनफॉल चाहिए, कितना टेम्परेचर चाहिए, आइए चुटकियों में लर्न करते हैं। कैसे? <clears throat> देखिए सारी क्रॉप्स हैं हमारी, इसमें तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है आप लोगों को रेनफॉल में और टेम्परेचर में। <clears throat> आइए देखिए बहुत आसानी से करते हैं। देखिए अब जैसे ये वीट हुआ, शुगर केन हुआ, टेबल आप लोग भी इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। जैसे वीट हुआ, शुगर केन हुआ, राइस और rubber, इसका देखिए अगर रेनफॉल देखेंगे ना आपको तुरंत लर्न हो जाएगा। सबसे कम रेनफॉल किसको चाहिए? <clears throat> वीट को। और सबसे ज़्यादा किसको चाहिए? <clears throat> rubber को, ठीक है। अब वीट को 50 टू 75, वीट को कितना रेनफॉल चाहिए? 50 टू 75। और वीट के बाद क्या आया? Sugar cane, 50 to 75, 75 to 100। और जो तीसरी क्रॉप है शुगर केन को 100 और जो rubber आ गया उसको जस्ट डबल कर दो 200, यानी 50 टू 75, 75 टू 100, 100 शुगर केन का हो गया और उसके बाद वाला यानी rubber. इसीलिए इस, इस ऑर्डर में मैंने लिखा है wheat, sugar cane, rice and rubber. तो आप लोग इसी ऑर्डर में लिखना, wheat, sugar cane, rice and rubber. Wheat का कितना हुआ? 50 टू 75 डिग्री सेंटीमीटर का रेंज चाहिए। शुगर केन को कितना चाहिए? 75 टू 100 चाहिए। राइस को 100 चाहिए और वी, आ, उसका rubber को जस्ट डबल कर दिए तो 50 टू 75 हो गया, 75 टू 100 हो गया, 100 एंड 200 हो गया। चलिए रेनफॉल आपको लर्न होगा ये। चलिए टेम्परेचर देखते हैं। टेम्परेचर की एक ट्रिक है। देखिए जो हमारा शुगर केन है, ध्यान दीजिए आप लोग, ये जो हमारा शुगर केन है और जो हमारा मेज है, शुगर केन, चलिए सर्कल करो एक बार इसे मिटा देता हूं। चलिए ये जो हमारा शुगर केन है, जो हमारा मेज है, ध्यान से देखिए, शुगर केन और मेज दोनों को 21 डिग्री सेल्सियस टू 27। देखिए शुगर केन और मेज दोनों को टेम्परेचर कितना चाहिए, देख लीजिए आप लोग ध्यान से देखिए कितना इजी है। शुगर केन और मेज दोनों को 21 टू 27 चाहिए, राइट। उसके बाद राइस और rubber देख लीजिए, राइस और rubber, राइस और rubber दोनों को अबव 25, अबव 25, लो ये भी लर्न हो गया। तो रेनफॉल आप लोगों ने उधर देख लिया, बस उसी ऑर्डर में लिखिएगा जिस ऑर्डर में मैंने लिखा है, एक बार लिखेंगे खर्च लर्न हो जाएगा। और उसके बाद आप लोगों ने टेम्परेचर को भी देख लिया, टेम्परेचर 21 टू 27 हो गया और उसके बाद अबव 25, अबव 25 हो गया, बस दो ही टेम्परेचर है। अब जो एनसीईआरटी में नहीं दिया था आप उसे मत लिखिए, teacher doesn't expect from you to know it, है ना। चार का दिया है बस उतना ही, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन टू 27 हो गया, किसका किसका, मेज का 21 टू 27 हो गया और शुगर केन का हो गया, राइस और rubber का अबव 25 हो ही गया। एंड यहाँ पे देखिए ये जितने भी मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स है, ये टाइप ऑफ क्रॉप जहां पे राबी है, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल है, वो सब आप लोगों ने देख लिया। जो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं ये मैंने सारे सबकी ट्रिक दे रखी है, जितने भी मेजर क्रॉप्स हैं उन सबकी मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की मैंने आ, जो ट्रिक है लर्न करने की दे रखी है। आप लोग जो इस पे बेस्ड वीडियोस हैं, जैसे Major Crops हो गया या फार्मिंग की टाइप्स हो गई, उस पर जाके आप लोग देख सकते हैं, ईजिली लर्न हो जाएगा, बहुत ही आसान है। एक आध दो बार लिख करके प्रैक्टिस कर लीजिएगा, मैप के साथ प्रैक्टिस करिएगा, तो इससे क्या होगा, आपको मैप वाला भी तैयार हो जाएगा और ये वाला भी तैयार हो जाएगा, है ना। <clears throat> यानी आंसर तो लर्न ही होगा, मैप भी आपका तैयार हो जाएगा। चलिए आइए इस, इसका एक ट्रायल आप लोगों को दे देता हूं, जैसे कि हम लोगों ने देखा था कैसे मैप में कैसे हेल्प करेगा, मैप में कैसे हेल्प करेगा। चाहिए हम लोग फॉर एग्जांपल उसका देखते हैं jute का। Jute में हम लोगों ने क्या ट्रिक लर्न करी थी, jute में हम लोगों ने लर्न करी थी, देखिए एक मिनट के देखें, jute में हम लोगों ने लर्न करी थी Sam, Sam Megha Disha, Sam Megha Disha went to लिख नहीं रहा हूं, ऐसे चलो लिख ही देता हूं, Sam Megha Disha went to Bengal Bihar, right. देखिए आप लोग शिकायत करते हैं सर वीडियो बहुत लंबी हो गई। अब देखिए सैम क्या हो गया, आसाम। ध्यान दीजिए, ये देखिए कैसे मैप में हेल्प, सैम मतलब आसाम आप लोग जानते हैं। अब सैम के बाद क्या, मेघा, ये देखिए मेघालय हो गया, सैम मेघा दिशा, ये दिशा, दिशा देखिए हमारा ये उड़ीसा हो गया, ओडिशा, सैम मेघा दिशा। उसके बाद क्या है भाई, बंगाल, ये देखिए हमारा वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल, और ये हमारा हो गया बिहार, लो लर्न हो गया। उसी तरीके से अगर आप लोग cotton का जानना चाहते हैं तो को-, cotton वाले अगर आपको ट्रिक याद है तो उसको अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ईजी होता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।